सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। आज का जो सेशन है Unit-6 का होने वाला है, जिसमें मैंने आप लोग को ऑलरेडी होमोग्राफ्स पढ़ा दिया, होमोफोन्स पढ़ा दिया। अब मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ होमोनिम्स, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट सेशन है, ध्यान दीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, समझ में पूरी चीजें आएंगी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सेशन को, चलते हैं टेक्स्ट पे, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये पूरी क्लासें आप लोग को जब जहां जहां सिलेबस में होमोनिम्स होगा वहां वहां के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डीपली हम लोग पढ़ रहे हैं। सबसे पहले मैं आप लोग को बता देता हूं कि a simple example of a homonyms is the word pen, ठीक है। This can mean both a holding area for animals and a writing instrument. Another example is book, which can mean something to read or the act of making a revision. In both cases, the sound and spelling are the same, only the definition change. Discover a collection of 30 more homonyms example, ठीक है। अब यहाँ पे हम 30 more example पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि जो ये होमोनिम्स होता है ये होता क्या है। इसमें क्या होता है कि किसी भी एक वर्ड की स्पेलिंग सेम होती है, ठीक है, साउंड सेम होता है, लेकिन उसका जो मतलब होता है, उसका जो मीनिंग होता है, वो दो अलग-अलग निकलते हैं, ठीक है। तो उसे हम बोलते हैं होमोनिम्स, ठीक है। अब ये होते कैसे शब्द है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, कुछ एग्जाम्पल के थ्रू, लगभग 30 एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको बताऊंगा वो चीजें, लेकिन और इसमें प्रकाश डालते हैं। Note that one, uh, note that some homonyms, homonyms have more than two meaning. For example, tender can also mean sensitive, easily chewed, or even if, uh, refer to chicken strip. But to keep, uh, thing simple, the homonyms example list include only two for each word. मैं आप लोग को ये गोल गोल घुमाने वाली बात नहीं करता, मैं आपको सीधे ले चलता हूं अपने मेन शब्दों पे, ठीक है, जिस पे आप लोग अच्छे से चीजों को क्या कर पाएंगे, समझ पाएंगे, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले मैं आपको होमोनिम्स मतलब बता दूं कि कोई एक शब्द होगा जिसके दो मतलब निकलेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा, वो जो शब्द होगा उसकी स्पेलिंग सेम रहेगी, ठीक है, उसका जो साउंड होता है वो सेम रहेगा, लेकिन मतलब दो अलग-अलग निकलेंगे। जैसे कि मैंने आपको बोला, लिखा है टू स्पीक, देखिए एड्रेस, एड्रेस मतलब क्या होता है, एड्रेस मतलब क्या होता है किसी को कोई चीज कहना, टू स्पीक, ठीक है। कि जैसे आप लोग को मैंने एड्रेस किया कि आप लोग को होमो, अ, होमोनिम्स पढ़ना जरूरी है, ठीक है, सो ये एड्रेस हुआ, ठीक है। दूसरा एड्रेस मतलब होता है एक लोकेशन भी तो होता है एड्रेस, ठीक है। तो एड्रेस देखिए ये दो हुए स्पेलिंग, इसका मतलब लेकिन अलग-अलग दो निकला, टू स्पीक टू और दूसरा निकला लोकेशन, ठीक है। एक और मैंने आपको बताया एयर, एयर मतलब क्या होता है, तो भैया एयर मतलब होता है ऑक्सीजन, या फिर आप बोल सकते हो अ लिटिल ट्यून और वॉइस, ठीक है। अ लिटिल ट्यून और वॉइस भी आपका एक मीनिंग हो गया, और एक क्या हो गया आपका ऑक्सीजन हो गया। तो ये दो मतलब निकले। फिर दूसरा है क्या, आर्म। आर्म मतलब क्या हुआ, आर्म मतलब हुआ बॉडी पार्ट एक तो हुआ, और दूसरा हुआ division, division of a company. किसी कंपनी का जो बंटवारा है, डिवीजन है, उसको भी क्या बोलते हैं, आर्म्स बोलते हैं, आर्म बोलते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आई होगी, मतलब बर्ड एक ही है लेकिन मतलब दो निकल रहे हैं, ठीक है। इसी को बोलते हैं होमोनिम्स, ठीक है। लिखा है बैंड। बैंड मतलब क्या होता है भैया, एक तो होता है अब म्यूजिक, म्यूजिकल ग्रुप, जो आप लोगों ने देखा होगा चार लोग खड़े होके डम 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 बजाते हैं, म्यूजिकल ग्रुप। और दूसरा क्या हो गया, अ रिंग। रिंग को भी क्या बोलते हैं भैया, बैंड। क्यों बोलते हैं पता आपको? क्योंकि उसमें शादी के बंधन में या किसी के बंधन में बंध जाता है आदमी, ठीक है। बार्क, वाक मतलब क्या होता है भैया, अ ट्रीज आउट लेयर, मतलब ट्री का जो बाहरी परत होता है ना, उसको बोलते हैं वार्क, ठीक है। और the sound a dog makes, ऐसा साउंड जिसको डॉग मेक करते हैं, डॉग बनाते हैं, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, बार्क। जैसे कुत्ता नहीं बोलता भौं भौं, तो जो भौं भौं की आवाज है उसको वार्क बोलते हैं, ठीक है। तो बार्क मतलब दो निकले, एक तो ट्री का लेयर हो गया और दूसरा साउंड अ डॉग मेक्स, ठीक है। बैट, अब बैट का मतलब क्या हुआ, an implement used to hit a ball, a nocturnal flying mammal, ठीक है। तो ये बैट हो गया, ठीक है। अब बैट मतलब क्या हो गया भैया, एक तो हो गया चमगादड़ और दूसरा क्या हो गया, हिट अ बॉल को भी, जो जिससे अपन बॉल को मारते हैं उसको भी बैट बोलते हैं, ठीक है। सो ये एक तो आपने सुना होगा ब्राइट। अब ब्राइट एक ही शब्द है, ठीक है, लेकिन ब्राइट का एक मतलब होता है वेरी स्मॉल और इंटेलिजेंट, जैसे नहीं बोलते ब्राइट स्टूडेंट है ये तो, ठीक है। और एक होता है भैया ब्राइट लाइट, कितना ब्राइट है यहाँ पे, कितना चमक चमकीला है, कितना प्रकाश है, उसको ब्राइट बोलते हैं, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट, एक तो होता है सर्कुलर। सर्कुलर क्या होता है भैया, taking the form of a circle, जो गोल गोल होता है ना एरिया, उसको बोलते हैं सर्कुलर, ठीक है। और एक होता है आपका अ स्टोर, अ, एडवर्टीजमेंट, ठीक है, मतलब सर्कुलर उसको भी बोलते हैं जिसमें कोई चीज लिखी होती है ना, जो हमेशा अपन लोग को क्या होती है काम, जैसे आपको मान लीजिए आपको पढ़ना है, जैसे सिलेबस है आपका एक, ये सर्कुलर जैसा ही है। जैसे आपको मान लीजिए Unit-6 पढ़नी है तो Unit-6 में क्या पढ़ना है, तो होमोनिम्स आपने ढूंढ लिया एक पेज के थ्रू, और फिर अपने आप जाके कॉपी में देखेंगे वो चीज आपको लिखी मिलेंगी वहां पे उस पेज पे, तो ये भी सर्कुलर कहलाता है, ठीक है। चलिए, करंट क्या होता है भैया, तो करंट मतलब होता है टू अपडेट, मतलब आज की डेट का एकदम नया ताजा। और दूसरा होता है फ्लो ऑफ वाटर, ठीक है, जो वाटर का जो फ्लो होता है उसको भी करंट बोलते हैं। तो एक भैया करंट वो भी होता है जो बिजली वाला होता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, उसी को फ्लो ऑफ वाटर कहा गया यहाँ पे, ठीक है। डाई, डाई मतलब क्या होता है भैया, टू सीज लिविंग, ठीक है, अक्यूव मार्केट विथ नंबर वन थ्रू सिक्स, ठीक है, मतलब किसी छह में से एक को क्या होना, बताना, ठीक है, डाई हो गया, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया भैया, टू सीज लिविंग, ठीक है, सीज लिविंग मतलब भैया जीवन का अंत। एक्सप्रेस क्या होता है, ठीक है, इसी तरह क्या होता है फेयर, ठीक है, इसी तरह क्या होता है जैक, इसी तरह क्या होता है काइंड। तो ये जो वर्ड है ना, इन्हीं को बोलते हैं होमो, होमोनिम्स, ठीक है। तो आप लोग को उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा, ठीक है। और डियर स्टूडेंट ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए क्योंकि ये एग्जाम पे पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये नई चीज है, ठीक है। अब इसको मैं इसीलिए अच्छे से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आप लोग को। फेयर मतलब क्या होता है, फेयर मतलब भैया होता है इक्विटेबल, इक्विटेबल मतलब एकदम बराबर, नहीं बोलते कि फेयर निर्णय लेना, एकदम बराबर का निर्णय लेना, ठीक है, गलत निर्णय नहीं लेना, ठीक है। ब्यूटीफुल मतलब भी होता है एक फेयर, कितना फेयर दिख रहे हो, ठीक है, कितना फेयर मतलब कितने सुंदर दिख रहे हो, ठीक है। एक होता है जैक, जैक मतलब क्या होता है, अ शार्प, ठीक है, जेटेड ऑब्जेक्ट, ठीक है, मतलब एकदम जैक मतलब जिग जैक टाइप का, एकदम चमकीला चकाचक, मतलब शार्प, एकदम नोकीला, ठीक है। अ क्राइंग स्प्री, ठीक है, तो ये जैक मतलब हो गया, ठीक है। काइंड मतलब क्या होता है भैया, काइंड मतलब होता है तो एक तो हो गया अ टाइप ऑफ समथिंग, ठीक है, और एक हो गया केयरिंग, दो तरह के काइंड हो गए, ठीक है। अ टाइप ऑफ समथिंग मतलब किसी भी प्रकार का, नहीं बोलते कि ये काइंड है, जैसे नाउन के कितने काइंड, तो आपने बोला सर आठ, पांच काइंड, ठीक है, तो ये चीज है। लाई, लाई मतलब क्या होता है भैया, लाई मतलब एक केयरिंग हो गया काइंड का, केयरिंग मतलब किसी का ध्यान देना, ठीक है, जैसे आप लोग देते हो अपने मम्मी पापा का ध्यान, बहुत जरूरी है, ठीक है। लाई मतलब क्या होता है, लाई मतलब होता है टू रिक्लाइन, ठीक है, to tell a falsehood. Lie मतलब एक तो होता है झूठा और एक लाई मतलब क्या होता है, रिक्लाइन करना किसी चीज को, ठीक है। मैच क्या होता है भैया, मैच क्या होता है, टू पेयर लाइक आइटम, किसी भी चीज का पेयर बनाना, जैसे एक शूज ले लिया तो उसका मैच बनाना, ठीक है, या फिर आपने कह दिया एक शर्ट मैंने ले ली है भैया और उसी का मैचिंग मुझे पैंट दे दो, मैच, ठीक है। A stick for making a flame, ठीक है, या कह सकते हैं आप माचिस को भी मैच कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मैच, मैच, ठीक है। तो यहाँ पे साउंड सेम निकल रहा है, वर्ड सेम है, लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो इसका जो मतलब निकले, इसका जो मतलब होगा वो अलग निकलेगा, ठीक है, स्पेलिंग सेम रहेगी। मीन मतलब क्या होता है भैया, मीन मतलब होता है एवरेज, ठीक है। मीन मतलब किसी को ऐसा आपने बोल दिया तुम बड़े मीन दिख रहे हो, मीन मतलब एवरेज दिख रहे हो, बहुत अच्छे नहीं दिख रहे, ठीक है। और एक होता है not nice, not nice, not nice मतलब क्या होता है तो भैया, नॉट नाइस मतलब होता है अच्छे नहीं दिखना, ठीक है। तो ये चीज है, ये हो गया मीन। तो उम्मीद करते हैं आपको ये चीजें समझ में आ रही होंगी देवियों सज्जनों, ठीक है। और मैं आप लोग को बता दूं, REWA INSTITUTE जो है लगभग इंग्लिश पीजीटी की लगभग हर टॉपिक को कंप्लीट किया है, अच्छे से कंप्लीट किया है, क्योंकि सिलेबस हमारा कंप्लीट हो चुका है अब, ठीक है। अगर आप भी हमसे जुड़ना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं, तो आप REWA INSTITUTE app डाउनलोड कर सकते हैं।
वहां पे आपको टेस्ट सीरीज दो मिलेंगी, एक तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज 25 टेस्ट के साथ मात्र 299 पे, 299 पे शानदार टेस्ट सीरीज, ठीक है। मतलब देखोगे, सॉल्व करोगे आप लोग तो आपको समझ में आएगा एक लेबल आप देख रहे हैं, ठीक है। और एक ऐसी टेस्ट सीरीज जो ऑफलाइन है, आपको पीडीएफ फॉर्म पे मिलेगी, लेकिन हाँ उसमें मैंने फुल लेंथ के ऑनलाइन 5 टेस्ट भी ऐड कर दिए हैं जो आपके लिए बहुत बेहतर होंगे। 4000 क्वेश्चन आपको Literature के, 2000 क्वेश्चन आपको ग्रामर के, व्यापम के ग्रामर के क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट्स, आगे हम चलते हैं। अब हम बात करते हैं पोल की। पोल क्या होता है भैया? पोल एक होता है a piece of metal that holds a flag, जिसमें एक मेटल का एक डंडा टाइप का, जिसमें हम एक, अ, किसी फ्लैग को लगाते हैं, ठीक है। और एक पोल मतलब क्या होता है, inside front position on the starting line of the race, ठीक है। रेस का जो फर्स्ट, अ, जो स्टार्टिंग लाइन होता है ना, उसी को बोलते हैं, ठीक है, पोल। पाउंड क्या होता है भैया? तो पाउंड तो आप जानते हैं एक वेट यूनिट है, जैसे अपने यहाँ केजी नहीं चलती वैसे अमेरि-, अ, वहां पे, अ, ब्रिटेन में पाउंड चलता है, ठीक है। यूनिट ऑफ वेट हो गया, और एक पाउंड मतलब क्या होता है, टू बीट, किसी को मार देना, मारना, ठीक है। सो क्वेरी, क्वेरी क्या होता है? A site of meaning stone, mining stone, मतलब किसी भी माइनिंग स्टोन की एक साइट, एक जगह। टू एक्सट्रैक्ट और ऑब्टेन स्लोली, किसी चीज को, आ, बड़े धीरे धीरे आराम से क्या करना, गेन करना, ठीक है। रीम, ठीक है, इसी तरह रिंग, इसी तरह राइट, इसी तरह रॉक। अब देखिए राइट है, राइट का यहाँ पे मतलब क्या है, एक तो मतलब करेक्ट होता है, दूसरा क्या होता है, डायरेक्शन अपोजिट ऑफ लेफ्ट, जैसे लेफ्ट राइट नहीं बोलते, तो एक राइट मतलब लेफ्ट राइट वाला भी हो गया और एक राइट मतलब क्या हो गया भैया, करेक्ट भी हो गया, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। एक हो गया रॉक, एक हो गया रोज। अब रोज क्या होता है भैया, एक रोज तो फ्लावर भी होता है और एक होता है टू हैव, uh, गॉटन अप, किसी भी चीज को प्राप्त कर लेना, ठीक है, रोज। तो ये चीज आप लोग को समझ में आती होगी, मैं ऐसी उम्मीद करके चल रहा हूँ, ठीक है। सो डियर स्टूडेंट, रोज हो गया, स्प्रिंग हो गया, टेंडर हो गया, टायर हो गया, बेल हो गया, ये सब वर्ड उसी के हैं, ठीक है। तो thank you for watching dear student, test series join कीजिए और एंजॉय कीजिए अपनी स्टडी को। Thank you for watching.